नया गाउं शक्ति भवन रोड पर एक कार अनेंत्रित होकर दुकान की शटर तोड़ते हुए मकान में गुज गई जिसकी वज़े से दो महिलाएं घायल हो गई हैं लापरवा ड्राइवर को छेत्री लोगों ने पकल कर पुलिस के हावाले कर दिया गटना के चलते छेतर में देर तक हड़कम मचा रहा शक्ति भवन रोड पर एक कार ड्राइवर ने लापरवा ही पूर्वा कार चलाते हुए एक दुकान की शटर और मकान की बाउंडरी वाल को छतिक रस्त कर दिया दुकान की शटर तोड़ते हुए कार मकान में जागुसी जिसके चपेट में आने से दो महिलाएं घायल हो गई घायलों को हॉस्पिटल ले जाया गया वहीं लापरवा कार ड्राइवर को छेतरी लोगों ने पकड़कर पुलिस के हवाले कर दिया गटना को लेकर छेतर में हडकम मचा रहा छेतरी लोगों ने बताया कि रामपूर तिराहे के पास एकसिडेंट करके कार चालक तेजी से भाग रहा था तब ही कार आनियंत्रित होकर एक मकान में घुज गई और लगातार दो एकसिडेंट हो गए कार किसी सकसेना फैमिली की बताई जा रही है